हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपके फ़ोन में इस तरीके से ऑप्शन आता है SIM card full का, तो आप इसे हटा देते हैं और वापस से ये आ जाता है। कितने बार भी हटाएं वापस से आ जाता है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे पूरी तरीके से हटाएं, तो वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में मैसेज की एप्लीकेशन में आ जाएं। इसके बाद आप सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ पर बिल्कुल नीचे की तरफ चले जाएं। आपको यहाँ पर दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करें और ओपन कर लें। अब आप वापस से नीचे की तरफ चले जाएं। आपको यहाँ पर दिखाई देगा SIM card स्टोरेज, इसे ओपन कर लें। यहाँ पर आपको दो SIM card अगर होंगे तो दो दिखाई देंगे, आपको दोनों पे क्लिक करके देख लेना है। तो आप देखेंगे मेरे SIM card में ये सारे मैसेजेस से, सेव हैं, तो आप इन्हें डिलीट कर दें। इस पर क्लिक करके यहाँ पर इन्हें डिलीट कर दे। इस पर क्लिक करें तो मार्क ऑल हो जाएगा और डिलीट कर दे यहाँ से। ठीक है, तो ये डिलीट हो जाएंगे और इसके बाद आपको उस तरीके की प्रॉब्लम नहीं आएगी।